भारत और दक्षन अफरीका के बीच वन्डर्स मैदान पर खेला जा रहे तीसरे टेस्ट मैच के तीसरे दिन शुक्रवार का खेल पिक्च की खराब स्थेती और बारिश के कारण समय से पहले समाप्त कर दिया गया, दिल का खेल खत्म होने तक भारत द्वारा रखे 241 रनों के लक्षे के सामने मेजबान टीम ने एक विकेट खोकर 8.3 ओवरों में 17 रन बना लिये हैं, स्टांस तक टीन एलगर 11 और हाशर ममला दो विकेट पर खड़े हैं, एडिन माका राम चार के रूप में भारत को एक सिफलात मोहमत शमी ने दिलाए, तीसरे दिन पिच के असमान उचाल के कारण कई बार बल्लेबाजों को चोटे लगी, जस प्रीट बुमराह की ऐसी ही एक गेंड एलगर के हेलमेट पर जाकर लगी और खेल प्रोप भी आ गया, इसी बीच बारिश भी आ गई और दिन का खेल समापती की घुशना कर दी गई, इससे पहले, भारत ने दक कर तालीस कप्तान विराट कोही ने, तालीस भूवनेश उरकमार ने, तैंतीस मोली विजय ने, पच्चीस और मोहमत शमी ने 27 रन बनाए, दक्षन अफ्रीका की और सिक घीसों रबाजा, वे नून फिलुंड़ और मोनेर मोकल ने तीम तीम सफलता हासल की जब की लिंगी न दिन का खेल, इंदी विए सरे 3rd, टेस्टे 1, पहले दिन का खेल समाप्त, 187 रन उफर सिंटी भारत की पारी इंदी विए सरे 2, दूसरे दिन का खेल समाप्त, दूसरी पारी में भारत का स्को उंचास बताएक.